Good morning to all of you. मैं कौशल गुर्जर Rudraksh Acadmey में आपका स्वागत करता हूं। बहुत दिनों बाद आज रिटर्न मारा है मैंने। आज बहुत ही अच्छा कंटेंट लेके आए हैं। इसमें डेली टेस्ट सीरीज आपको डेली मिलेगा कंटेंट, चाहे आप कैसी भी परिस्थिति हो। इसमें SSC, RAILWAY, व्यापम, डिफेंस सभी के लिए वन डे अदर एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिट रहेगी ये टेस्ट सीरीज। और आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि टेस्ट सीरीज के जो क्वेश्चन हैं वो आपको कैसे लगे। डेली आपको टेस्ट सीरीज कराऊंगा। आज हमारी टेस्ट सीरीज फर्स्ट है और पहला प्रश्न है, the wall किस खिलाड़ी का उपनाम है? सभी जानते हैं the wall किस खिलाड़ी का उपनाम है। आंसर है राहुल द्रविड़ का। राहुल द्रविड़, इनका संबंध क्रिकेट से है। इन्हें the wall के उपनाम से जाना जाता है। मिल्खा सिंह फ्लाइंग सिख इन्हें कहा जाता है और हरभजन सिंह इन्हें टर्मिनेटर के नाम से जाना जाता है। बात की जाए सौरभ गांगुली, इन्हें हाल ही में बीसी, बीसीसीआई अभी अध्यक्ष बने हैं और सौरभ गांगुली को बंगाल टाइगर या फिर दादा के उपनाम से जाना जाता है। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, the wall याद रखना, राहुल द्रविड़। गीता रहस्य किसकी पुस्तक है? दूसरा प्रश्न है। और गीता रहस्य किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? तो आंसर है हमारा बाल गंगाधर तिलक। अब पंडित जवाहरलाल नेहरू की अगर पूछता है तो, तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत एक खोज, और बी डी सावरकर अभिनव भारत इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है। ये ग्रुप डी में पूछा गया था खुशवंत सिंह की पुस्तक ट्रेन टू पाकिस्तान या फिर इंदिरा गांधी रिटर्न्स इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है। गीता रहस्य याद रखना बाल गंगाधर तिलक। एक क्वेश्चन और बनता है रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो यहाँ पे हमारा आंसर चेंज हो जाता है और आंसर होता है मेघनाथ देसाई। वैसे पूछता है डिस्कवरी ऑफ इंडिया तो फिर आंसर क्या होता है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, लेकिन रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया मेघनाथ देसाई। अगला प्रश्न है, किस देश के घास के मैदान को पंपास कहा जाता है? तो आंसर होता है अर्जेंटीना के घास के मैदान को पंपास कहा जाता है। श्रीलंका के घास के मैदान को पटाना कहा जाता है, याद रखना। ब्राजील के घास के मैदान को कंपास कहा जाता है, कंपोज भी आता है। ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को डाउन्स कहा जाता है, याद रखना।
अर्जेंटीना के घास के मैदान को पंपास कहा जाता है। बात की जाए अगला क्वेश्चन, मानसून किस भाषा का शब्द है? ये पूछा गया है, बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं। मानसून पूछता है किस भाषा का शब्द है, आंसर होता है अरबी भाषा का शब्द है। ये बना किससे है? तो ये एक वर्ड होता है मौसम, और मौसम ये अरबी में होता है, इसे बोला जाता है मानसून। ये क्वेश्चन एक बार और पूछा गया है कि सर्वप्रथम भारत में मानसून किस राज्य में आता है, तो आंसर होता है केरल राज्य में आता है। और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का मुख्यालय कहाँ है, ये आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। जापानी का आपने सुना होगा, सुनामी जापानी भाषा का शब्द है। बात की जाए कपास उत्पादन में प्रथम अग्रणी भारतीय राज्य कौन सा है, तो कपास में आंसर है गुजरात प्रथम स्थान है, जबकि जबकि पश्चिम बंगाल को जूट में अग्रणी माना गया है और उत्तर प्रदेश को गेहूं और गन्ना में प्रथम स्थान माना गया है। और मध्य प्रदेश की बात की जाए तो दालों और सोयाबीन में ये तो प्रथम है ही। कपास में पूछता है तो गुजरात, याद रखना। एक ट्रिक बनती है नमक। अगर पूछता है कि नमक उत्पादन में प्रथम अग्रणी राज्य समुद्री नमक उत्पादन में, तो आंसर होता है गुजरात है। मूंगफली उत्पादन में तो आंसर होता है गुजरात है। और कपास उत्पादन में तो आंसर गुजरात होता है। नमक याद रखना, नमक उत्पादन में, मां से मूंगफली उत्पादन में, का से कपास उत्पादन में, तीनों में प्रथम कौन है? गुजरात है। मुखौटा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? याद रखना। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो नौटंकी, तो मुखौटा नृत्य इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश से। किससे है? अरुणाचल प्रदेश से। 2016 एमपी कांस्टेबल में पूछा गया है। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो नौटंकी और रासलीला आपने देखी होगी, घर में भी नोट बोल देते हैं आप नौटंकी क्यों कर रहे हो, तो ये नौटंकी रासलीला उत्तर प्रदेश से संबंधित है। गुजरात की बात की जाए गरबा डांडी आपने सुना होगा। और झारखंड की बात की जाए छऊ और सरहुल, ये पूछा गया एमपीएसआई में पूछा गया है। सरहुल किस राज्य से? झारखंड से।
नील ऑफ केरला किस नदी को कहा जाता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नील ऑफ केरला किस नदी को कहा जाता है? तो याद रखना केरल में पेरियार नदी है, ये पेरियार झील भी है एक, और गोदावरी नदी है, इसे वृद्ध गंगा कहा जाता है। कृष्णा नदी है, दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। लेकिन नील ऑफ केरला भारत पूजा एक नदी है जो केरल में बहती है, पलक्कड़ जिले में, याद रखना भारत पूजा, इसे केरल में नीला नदी कहा जाता है। कौन सी नदी? नीला नदी कहा जाता है, क्योंकि इसका जो पानी है थोड़ा नीला सा है, तो इसे नील ऑफ केरला के नाम से जाना जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक बार यूपीएससी प्री में पूछा गया है। बात की जाए अगला क्वेश्चन, भारतीय चाय बोर्ड कहाँ स्थित है? तो भारतीय चाय बोर्ड का मुख्यालय जो कहाँ है, बात की जाए बंगलुरु, तो आपने पढ़ा होगा कॉफी, कॉफी बोर्ड है, भारतीय कॉफी बोर्ड, ये कहाँ है? बंगलुरु में है। यहाँ पे बात चाय बोर्ड की चल रही है और चाय बोर्ड का मुख्यालय जो है वो कहाँ है? कोलकाता में है। अब आप ये मत बोलना कि सबसे अधिक चाय तो सर असम में होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन चाय बोर्ड का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? तो वो है कोलकाता। क्योंकि आपको पता होगा कोलकाता की चाय थी कहाँ की? दार्जिलिंग की, इसको जीआई टैग मिला था। कोची की बात की जाए मसाला बोर्ड है यहाँ। बंगलुरु में क्या है? कॉफी बोर्ड है। कॉफी में पूछता है कौन सा अम्ल होता है? कैफीन होता है। मसाला बोर्ड कहाँ है? कोची में है। और गुंटूर में पूछता है तो तंबाकू बोर्ड है, याद रखना आंध्र प्रदेश में पड़ता है। तंबाकू में निकोटीन पाया जाता है। किसान दिवस कब मनाया जाता है? किसान दिवस की बात की जाए तो ये मनाया जाता है 23 दिसंबर को। कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर को। और ये पूछ ले कहीं कि तो 23 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो विश्व पुस्तक दिवस ये 23 अप्रैल को मनाया जाता है, याद रखना। और 23 मार्च को विश्व, आपने पढ़ा होगा विश्व मौसम विज्ञान दिवस, ये कब मनाया जाता है? 23 मार्च को। विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च। सबसे अच्छा और बात बताऊं, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु के शहीद दिवस जो मनाया जाता है वो 23 मार्च को मनाया जाता है। लेकिन ये पूछा गया है विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो आंसर होता है 23 मार्च को। 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक दिवस, 23 दिसंबर को किसान घाट, और 22 मार्च पूछता है तो जल दिवस मनाया जाता है, याद रखना।
तेईस दिसंबर को कौन सा? किसान दिवस। और किसान घाट समाधि पूछ लेता है किसकी है, किसके जन्म दिवस की याद में मनाया जाता है, तो याद रखना चौधरी चरण सिंह, और इनकी समाधि स्थल का नाम किसान घाट है। बात की जाए मध्य प्रदेश के उपनामों में यह नहीं है, तो मध्य प्रदेश के उपनाम आपने पढ़े होंगे, ये बहुत ही अहम क्वेश्चन है एमपी के लिए। तो मध्य प्रदेश को नदियों का मायका कहा जाता है, हृदय प्रदेश कहा जाता है, सोया प्रदेश कहा जाता है, सोया स्टेट, मक्का प्रदेश नहीं कहा जाता है। ये इसका आंसर है, कौन सा नहीं है? मक्का प्रदेश। मक्का स्टेट कहा जाता है आंध्र प्रदेश को, सर्वाधिक वहीं होता है। नदियों का मायका ये किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश को। हृदय प्रदेश, सोया स्टेट, टाइगर स्टेट ये भी बोला जाता है। हृदय प्रदेश किसने नाम दिया ये बहुत बार पूछा गया है, तो याद रखना पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश कहा था। टेस्ट सीरीज में टेन क्वेश्चन डेली लेके आऊंगा, डेली आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी। आप कमेंट बॉक्स में बताना कैसी मिले आपको टेस्ट सीरीज लगी कैसी, और चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको जैसे ही टेस्ट सीरीज में डालूं, वीडियो डालूं, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।